हलो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए बिल्कुल न्यू रेसेपी लेकर आई हूँ वेज पास्ता होट डॉग इसको खाने के बाद आप मार्केट का होट डॉग और पास्ता दोनों ही भूल जाएंगे यह इतना जाधा टेस्टी बनेगा कि बच्चों के साथ में बड़ो को भ हाफ कप श्रेड़ेट कैबच हाफ कप एड करने के बाद मैं इसमें कैप्सिकम के जूलियन्स एड कर रही हूं हाफ कप ओनियन जूलियन्स एड करेंगे हाफ कप और इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे बहुत जादा टेस्टी बनता है और मिंटो में बन जाता है अब मैं एड करने वाली हूँ शेजवान सॉस वन फोर्थ कप टोमैटो कैचप एड करेंगे टू टेबल स्पोन गार्लिक सॉस भी आड़ कर सकते हैं आप 2 टेबल स्पून अगर आपको पसंद है तो रेड चिली 2 टेबल स्पून यह मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली हैं आप अपने टेस्ट की अकॉर्डिंग आड़ कर सकते हैं सॉल्ट अकॉर्डिंग टो यूर टेस्ट सबको बहुत अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे देखिए कितना प्यारा कलर आया है अब मैंने लिये ही होट डॉग बंस इसको इस तरह से बीच में से स्लिट करेंगे और थोड़ा सा खाली कर लेंगे इसमें कैविटी बना लेंगे हम बीच में जिसमें हम अपनी स्टफिंग को फिल करेंगे ये एक बोर्ट जैसा बन जाएगा और बच्चों को देखने में भी बहुत ही अच्छा लगेगा अंदर हम अप्लाई करेंगे बटर बटर आप कुछ इतना पसंद है आप उतना आइड कर सकते हैं अच्छी तरह से कोट करूँगी मैं चारो तरफ बटर का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा तो लगाने में बटर को कंजूसी ना करें अब हमारी जो स्टफिंग रेडी है हम उसको इसमें फिल कर देंगे देखने में भी ये हॉट डॉग बंस बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में बच्चों का एकदम से मन करेगा इसको देखकर चीज हमारी ऐसी ही बननी चाहिए जिसको देखकर एकदम से मन करें कि बस जल्दी से का जाए तो ये देखने में बहुत ही अच्छे लगेंगे वच्चों का एकदम मन करेगा कि हम इसको जल्दी से खाले तो इसको जरूर बना के ट्राइ करें अब मैं ग्रेटेट चीज उपर से डालूँगी खूप सारा ग्रेटेट चीज चीज जब मैल्ट होगा तो बहुत ही ज़्यादा देखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में तो ये है ही बहुत टेस्टी मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि एक बार इसको आप जरूर बना कर देखें अच्छी तरह से चीज लगाने के बाद 200 डिग्री पर प्रेहिटेड हवन में हम 5 मिंट के लिए अपने हॉट डॉग बन्स को बेक कर लेंगे आप चाहें तो कडाई में भी कर सकते हैं बिलकुल लो फ्लेम पर तो देखें कितने ज़्यादा टेस्टी लग रहे है हमारे हॉट डॉग बन्स अगर रेसेपी पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा चैनल को थैंक्स फॉर वाचिंग